नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू sports knowledge. तो आज इस video के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं गाइस हीरो indian super league का अपकमिंग सीजन के लिए सारे ही टीमों से जुड़ी कुछ नए और ह्यूज अपडेट्स के बारे में, जो कि गाइस कुछ ऐसी टीम है जिसके लिए गुड न्यूज है और कुछ ऐसे भी टीम है जिसके लिए भाई बहुत ही बुरी खबर भी निकल कर सामने आई है। लेकिन video स्टार्ट करने से पहले अगर आप Indian football से जुड़े रहना चाहते हो तो आप कर सकते हो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन, ताकि आगे जाकर भी Indian football से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट जानकारी रेगुलरली आपको हमारे इस चैनल पर जानने को मिलता रहे। और video अगर अच्छे लगे तो video को एक छोटा सा लाइक भी जरूर कर देना। तो आज भाई सबसे पहले बात कर लेते हैं जमशेदपुर एफसी के बारे में। तो जमशेदपुर एफसी का बातचीत गाइस यहाँ पर केरला ब्लास्टर्स एफसी का ऑस्ट्रेलियन स्ट्राइकर जॉर्डन मारे के साथ एडवांस स्टेज पर पहुंच चुका है और हो सकते हैं ट्रांसफर विंडो का पहले ही वीक के अंदर जमशेदपुर एफसी की तरफ से यहाँ पर जॉर्डन मारे का साइनिंग ऑफिशियली भी अनाउंसमेंट किया जाए। और इसके अलावा भाई जमशेदपुर एफसी का जो इंग्लिश डिफेंडर है पीटर हार्टली, उनको भी यहाँ पर जमशेदपुर एफसी ने अपकमिंग सीजन के लिए रिटेन कर लिया है। इसके अलावा 2022 के कॉन्ट्रैक्ट के लिहाज पर उनका लिथुआनियन स्ट्राइकर नर्जियस भल्स्किस भी जमशेदपुर एफसी के साथ अपकमिंग सीजन के अंदर भी जुड़ा रहेगा। लेकिन भाई यहाँ पर अगर कंफ्यूजन है तो वो है उनका Nigerian centre back Stephen Eze को लेकर। तो स्टीफन एजे यहाँ पर इंडिया के अंदर अपना करियर कंटिन्यू करने वाले हैं या नहीं, इसके बारे में गाइस बहुत ही बड़ा एक कंफ्यूजन है। और इसके अलावा भाई जमशेदपुर एफसी की तरफ से इस सीजन के अंदर हमें आई लीग से बहुत सारा डोमेस्टिक साइनिंग भी देखने को मिलने वाले हैं। उसके बाद अगर बात किया जाए भाई चेन्नई एफसी और मुंबई सिटी एफसी के बारे में, तो चेन्नई एफसी ने भाई यहाँ पर उनका युवा स्ट्राइकर रहीम अली के साथ एक मल्टी ईयर कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन कर लिया है। और अपकमिंग सीजन में गाइस इनके टीम में हम लोग एक न्यू हेड कोच को देखने वाले हैं, लेकिन इनका जो मैनेजमेंट है उन्होंने इसके ऊपर अभी तक कोई भी डिसीजन नहीं लिया है। उसके बाद अगर बात किया जाए भाई ISL का double champion Mumbai city FC के बारे में, जो कि next year AFC champions league में खेलने वाले हैं, तो इस सीजन के अंदर गाइस इनका जो दो स्ट्राइकिंग कॉम्बिनेशन थे बार्थोलोम्यू ओगबेच और एडम ली फ्रॉन्डे, ये दोनों ही खिलाड़ी मुंबई सिटी एफसी से बाहर हो चुका है। इनमें से गाइस बार्थोलोम्यू ओगबेचे लोन आउट होकर एक फ्री एजेंट बन चुका है और एडम ली फ्रॉन्डे उनका पुराना क्लब सिडनी एफसी में ही रिजॉइन कर चुका है। उसके बाद भाई चलिए बात कर लेते हैं ओडिशा एफसी के बारे में। तो ओडिशा एफसी ने भाई यहाँ पर अपकमिंग सीजन के लिए उनका न्यू हेड कोच को अप्रोच कर लिया है, जो कि है भाई एक स्पेनिश हेड कोच और इनका नाम है किको रेमिरेज। तो ओडिशा एफसी ने यहाँ पर अपकमिंग सीजन के लिए किको रेमिरेज को उनका न्यू हेड कोच के तौर पर अप्रोच कर लिया है। और इसके अलावा भाई फॉरेन कोटा के अंदर इन्होंने टारगेट किया है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का उरुग्वेन टेलिस्मैन फेडरिको गैलेगो को। तो यहाँ पर जो ओडिशा एफसी का टीम है गाइस वो अपकमिंग सीजन के लिए अपने स्क्वाड को बिल्डअप करना शुरू कर दिया है। उसके बाद अगर बात किया जाए भाई बेंगलुरु एफसी के बारे में, तो बेंगलुरु एफसी ने यहाँ पर उनका डिफेंडर राहुल भेके, हरमनजोत खाबरा और स्ट्राइकर सेम्बॉय हाउकिप के साथ ऑफिशियली पार्ट हो चुका है। लेकिन अगर ऑन द पेपर देखा जाएगा तो इन तीनों ही प्लेयर्स का रिप्लेसमेंट ऑलरेडी बेंगलुरु एफसी का स्क्वाड में मौजूद है। तो इन तीनों का पार्ट होना भी गाइस बेंगलुरु एफसी के लिए उतना बड़ी बात नहीं है।
उसके बाद Foreigners के बारे में अगर बात किया जाए भाई तो दिमस डेलगाडो, फ्रान गोंजालेज और क्रिश्चियन ऑप्सिच को ऑलरेडी बेंगलुरु एफसी ने रिलीज कर दिया है। लेकिन भाई एरिक परतालू, वन ऑन और क्लेटन सिल्वा इन तीनों ही प्लेयर्स अपकमिंग सीजन के अंदर भी बेंगलुरु एफसी की तरफ से कंटिन्यू करने वाले हैं। उसके बाद भाई चलिए बात कर लेते हैं हैदराबाद एफसी के बारे में। तो हैदराबाद एफसी ने भाई ऑलरेडी यहाँ पर उनका ऑस्ट्रेलियन विंगर जोएल चियानिस के साथ एक साल का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन कर लिया है। इसके अलावा भाई ओदय ओना इंडिया के साथ भी हैदराबाद एफसी का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन का एक चांसेस है। और इन दोनों को छोड़कर भाई बाकी सारे ही Foreigners को हैदराबाद एफसी अपने टीम में रिप्लेस करने वाले हैं। और इनके लिए भाई सबसे बढ़िया गुड न्यूज ये है कि ISL का double champion striker Bartholomew Ogbeche के साथ इनका सब कुछ कंप्लीट हो चुका है और ओगबेचे इसी ट्रांसफर विंडो के अंदर हैदराबाद एफसी का टीम में ज्वाइन करने वाले हैं। उसके बाद भाई चलिए यहाँ पर अब बात कर लेते हैं एफसी गोवा के बारे में। तो इस सीजन का golden boot winner Igor Angulo भाई एफसी गोवा से बाहर होने वाले हैं और इसी के चलते भाई एफसी गोवा ने टोटल 19 स्ट्राइकर का एक शॉर्ट लिस्टेड भी क्रिएट किया है। इसके अलावा एफसी गोवा ने यहाँ पर उनका दोनों युवा डिफेंडर सैमसन पेरेरा और साबियर गामा के साथ भी मल्टी ईयर कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन कर लिया है। उसके बाद भाई हमारे आज का अगला और सबसे बड़ा अपडेट्स निकल कर आए हैं केरला ब्लास्टर्स एफसी और एससी ईस्ट बंगाल की तरफ से। तो केरला ब्लास्टर्स एफसी और एससी ईस्ट बंगाल इन दोनों को भाई अपकमिंग रजिस्ट्रेशन विंडो के लिए फीफा के तरफ से लगाया गया है ट्रांसफर बैन। और फीफा के तरफ से इन दोनों ही टीमों के ऊपर ये जो ट्रांसफर बैन लगाया गया है गाइस, ये सिर्फ और सिर्फ उन्हीं प्लेयर्स के लिए है जो कि गाइस नेशनल लेवल प्लेयर्स है। यानी कि गाइस फीफा के रूल्स के हिसाब से केरला ब्लास्टर्स एफसी और SC East Bengal upcoming registration window के अंदर कोई भी नेशनल लेवल प्लेयर्स को रजिस्टर्ड नहीं कर सकते हैं। तो फीफा की तरफ से ये ट्रांसफर बैन भाई इन दोनों ही टीमों के लिए एक बहुत ही बड़ा बैड न्यूज है। उसके बाद भाई चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के बारे में। तो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का जो इंटरिम हेड कोच है भाई Khalid Jamil, उन्होंने अपकमिंग सीजन के लिए भी नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का स्क्वाड को बिल्डअप करना शुरू कर दिया है। और इन्होंने भाई हैदराबाद एफसी से दो यंग प्लेयर्स को टारगेट किया है। इसके अलावा आई लीग से भी कुछ domestic players North East United FC का टारगेट में है। और इनका फॉरेन कोटा में से गाइस ऑलरेडी बेंजामिन लैम्बर्ट एक बेल्जियम थर्ड टायर क्लबों में ऑफिशियली साइनिंग कर चुका है। इसके अलावा इनका क्रूशियल मिडफील्डर खस्सा कमारा भी अपकमिंग सीजन के लिए इंडिया में वापस आएंगे या नहीं, इसके बारे में भी एक बहुत ही बड़ा कॉन्फ्यूजन है। लेकिन भाई लुइस मचाडो और डायलन फॉक्स इन दोनों ही प्लेयर्स को नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के द्वारा अपकमिंग सीजन के लिए भी रिटेन करने का 99% चांसेस है। लेकिन यहाँ पर भाई अगर बात किया जाए फेडरिको गैलेगो के बारे में तो इनके ऊपर फिलहाल ISL का दो क्लब ओडिशा एफसी और चेन्नई एफसी दोनों ने मिलकर इंटरेस्ट दिखाया है। तो फेडरिको गैलेगो फिलहाल guys North East United FC के साथ अपकमिंग सीजन के अंदर कंटिन्यू करते हैं या नहीं, इसके बारे में कोई भी अपडेट्स नहीं है। और भाई इसके अलावा यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी की तरफ से फेडरिको गैलेगो के पास कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन का भी ऑफर है और उसके साथ अगर वो एग्रीड हो जाए तो अपकमिंग सीजन के अंदर भी Federico Gallego North East United FC की तरफ से ही खेलेंगे। उसके बाद भाई आखिर में चलिए बात कर लेते हैं एटी के मोहन बागान के बारे में। तो एटी के मोहन बागान ने भाई यहाँ पर एक डोमेस्टिक मिडफील्डर को साइनिंग कर लिया है जो कि प्रीवियस सीजन के अंदर भी उनका स्क्वाड में शामिल था। तो यहाँ पर आप लोग एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन भी इसे कह सकते हो। इसके अलावा भाई रॉय कृष्णा तिरी और लेनी रॉड्रिगुएज जैसे खिलाड़ियों के साथ भी एटी के मोहन बागान ने अपकमिंग सीजन के लिए अपना कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड कर लिया है। और आप भाई यहाँ पर एटी के मोहन बागान ट्रांसफर मार्केट के अंदर एक क्रिएटिव अटैकिंग मिडफील्डर्स का खोज में है।
तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। video अगर अच्छा लगे तो video को एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना, जितना हो सके उतना इस video को शेयर कर देना। कोई भी जानकारी के बारे में अगर आपके दिमाग में कुछ भी कॉन्फ्यूजन है तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर पूछना, मैं आपको आंसर देने का कोशिश करूंगा। या फिर उसके लिए आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करके मैसेज कर सकते हो, उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा। तो इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो जरूर कर लेना, वहां आपको क्विकली अपडेट्स भी मिल जाएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन, ताकि आगे जाकर भी Indian football से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट जानकारी रेगुलरली आपको हमारे इस चैनल पर जानने को मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे अगले एक नए और इंटरेस्टिंग फुटबॉल एपिसोड के साथ, और तब तक के लिए bye bye, take care and stay home, stay safe.